नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज हम लोग देखेंगे न्यूरोलॉजी और Neurosurgery में क्या डिफरेंस है। जैसे भी आप किसी भी अस्पताल में, एम्स या गवर्नमेंट या प्राइवेट अस्पताल में आप उसमें ऑप्शन आती है न्यूरोलॉजी और Neurosurgery डिपार्टमेंट में। तो जो पेशेंट हैं वो कैसे समझेंगे कि मुझे न्यूरोलॉजी में लेना है या Neurosurgery में अपॉइंटमेंट लेना है। तो हम लोग ये दोनों का डिफरेंस, क्या डिफरेंस है न्यूरोलॉजी और Neurosurgery में, आइए हम लोग देखते हैं और वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ न्यूरोलॉजी जो डिपार्टमेंट है, आप देख सकते हैं न्यूरोलॉजी में जैसे कि आपके ब्रेन, आपकी रीढ़ की हड्डी, कोई भी नर्व वगैरह, मसल्स, ये सब अगर आपका अफेक्टेड है, जैसे और भी जैसे ये सब बीमारी है, अल्जाइमर डिजीज़, पार्किंसन डिजीज़, ये एपिलेप्सी जो कि मिर्गी की बीमारी होती है, माइग्रेन पेन है, सर में हमेशा दर्द रहती है, न्यूरोपैथी, और ये सब डायग्नोसिस करने के लिए आपको ये सब double E G, E M G और एम आर आई वगैरह करना पड़ता है डायग्नोसिस और ये सब कंडीशन को चेक करने के लिए। और आपको एक क्लियर कट समझना है कि इसमें न्यूरोलॉजी में जो भी बिना कट के, मतलब नॉन सर्ज नॉन सर्जिकल जो भी मेडिकेशन होती है कि बिना ऑपरेशन वगैरह किए जो भी आपको समस्या है बिना ऑपरेशन किए ठीक किया जाए, उसे हम लोग न्यूरोलॉजी कहते हैं। और Neurosurgery एक आप देख सकते हैं इसमें नाम में ही सर्जरी लिखा हुआ है, तो इसमें ऑपरेशन की बात आती है। इसमें कोई भी अगर आपको ये सब जो डिसऑर्डर आपको मैं दिखाया न्यूरोलॉजी वगैरह में, ये सब अगर आपका ठीक नहीं हुआ नन मतलब बिना सर्जरी के, तब आप उसे सर्जरी करेंगे। सर्जरी के द्वारा लास्ट में जब ये ठीक नहीं होता तब इसे लास्ट में यहाँ पे लिखा हुआ है सर्जिक, मतलब जब ये फेल हो जाता है नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट, जब ये वाला ट्रीटमेंट फेल हो जाता है तब हम लोग सर्जरी का यूज करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सेम उसी में है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व, आपकी कोई समस्या है, आपकी दवाई से अगर ठीक नहीं हो रही है, बहुत एक्सट्रीम कंडीशन हो गए हो गई है, तब आपको वो सर्जरी के द्वारा आपको ठीक किया जाएगा।
Endoscopic surgery, invasive surgery, traditional open surgery, ये सब सर्जरी करके उसका डायग्नोसिस करके आपको ये ठीक किया जाएगा। मेन डिफरेंस यही है दोनों में। ये सब जो भी आपको न्यूरोलॉजी में जो भी बीमारी है वो अगर दवाई वगैरह से ठीक हो जाती है तो सही है, नहीं होती है अगर वो फेल्ड हो जाती है, एक्सट्रीम कंडीशन में हो चुका है या ब्रेन ट्यूमर वगैरह, तो आपको सर्जरी ही करना पड़ेगा, तब ये लोग सर्जरी परफॉर्म करते हैं, न्यूरो सर्जरी। ये स्पेशल ये स्पेशलिस्ट रहते हैं और जो सर्जरी कर, जो ये जो न्यूरोलॉजी लॉजिस्ट रहते हैं वो लोग ये परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, वो अलग अलग दोनों का ये रहता है। ये लोग स्पेशल सर्जरी में स्पेशलिस्ट रहते हैं। तो मेन डिफरेंस यही था। आप लोग अगर किसी भी आप देख सकते हैं, मैं थंबनेल में ही दिया हुआ हूँ वो हॉस्पिटल का ये न्यूरोलॉजी न्यूरो सर्जरी। कभी बहुत सारे मैसेज आते हैं कि ये बीमारी है मुझे न्यूरोलॉजी में लें या न्यूरो सर्जरी में, तो आपको समझ में आ गया होगा दोनों का डिफरेंस क्या है। आप उस आधार पर आप अपना अपॉइंटमेंट किसी भी अस्पताल में ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कुछ समझ में ना आए, कुछ प्रॉब्लम हो, और भी मैं बहुत सारी जानकारी इस चैनल के माध्यम से दे रहा हूँ। अस्पताल के बारे में, अपॉइंटमेंट किस तरह से लेना है, निमहांस और जितने भी अच्छे अच्छे अस्पताल हैं उसका मैं फीडबैक देता हूँ। तो आप मुझे कमेंट करेंगे अगर कोई समस्या हो, कुछ समझ में ना आ रहा हो तो मैं उसका रिप्लाई करूँगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।